आज की इस वीडियो में आपको एक न्यू जॉब और वैकेंसी की अपडेट देने वाला हूं, जो कि आपको जेई और एई के पोस्ट पे देखने के लिए मिल रही है, जिसमें डिप्लोमा और बी बी टेक दोनों वाले अप्लाई कर सकते हैं। इसमें डिप्लोमा वालों के लिए वैकेंसी है और अगर आप बी बी टेक कर रखें तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसमें आपको फ्रेशर कैंडिडेट बिल्कुल एलिजिबल है, कोई भी किसी टाइप का एक्सपीरियंस यहाँ पर नहीं मांगा गया। फ्रेशर कैंडिडेट बिल्कुल इसमें एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। और बहुत सारे ब्रांचेज में जैसे कि civil, mechanical, electrical, leading branch जो भी है सबके लिए वैकेंसी यहाँ पर दी गई है। तो सभी कुछ मैं आपको डिटेल्स में बताने वाला हूँ, कौन कौन इसको अप्लाई कर सकता है, कैसे इसको अप्लाई करना है, क्या इसकी लास्ट डेट है, कि इसको एप्लीकेशन फ़ी क्या है, सभी कुछ जानने के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिएगा, जिनसे सभी कुछ आपको पता लगेगी। और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जरूर से एक लाइक कर दीजिए, जिनसे कि मुझे मोटिवेशन मिलती रहती है आप लोगों के लिए अच्छी अच्छी रिक्रूटमेंट की नोटिफिकेशन लाने के लिए। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस चैनल के माध्यम से आपको डिप्लोमा, बी बी टेक और I T I only technical field की जॉब्स वैकेंसी की अपडेट मिलती रहती है, तो जरूर से चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, साथ ही बेल आइकन प्रेस करके ऑल सेलेक्ट जरूर से करके रखिएगा, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी जो नोटिफिकेशन है सबसे पहले आपको मिलेगी। और बहुत सारे ऐसे जॉब्स वैकेंसी आते हैं जिनका मैं वीडियो नहीं बना पाता, वो मैं अपने Telegram पर, इंस्टाग्राम पर, व्हाट्सअप ग्रुप्स में डाल देता हूं, तो आप लोग जरूर से ज्वाइन होकर करिएगा। सभी का जो लिंक है मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं। और आप कमेंट सेक्शन में अपना जो भी ब्रांच है, कौन ब्रांच से आप बी बी टेक कर रखे हैं, कौन ब्रांच से आप डिप्लोमा कर रखे हैं या अकाउंट से ट्रेड से I T I कर रखे हैं, कमेंट सेक्शन में जरूर से बताइएगा, ताकि आने वाले जो वीडियोज़ हैं आपसे रिलेवेंट आपको देखने के लिए मिले। देख सकते हैं ये इसके Official Website पर इसका जो नोटिफिकेशन है यहाँ पर दे दिया गया है। यहाँ से आप इसका सिलेबस भी डाउनलोड कर सकते हैं, देख सकते हैं। और यहाँ पर इसकी जो स्टार्टिंग डेट है एलेवेंथ ऑफ अप्रैल से ये स्टार्ट हुई है दस बजे से, और लास्ट डेट इसकी टेंथ ऑफ मई दो हज़ार तेईस इसकी लास्ट डेट है रात के ग्यारह पचास पी एम तक। तो इस डेट के बीच में आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन अप्लाई कैसे करना है तो सभी कुछ मैं आपको बताऊंगा इसी वेबसाइट से, यहीं से आप इसको ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा, रजिस्ट्रेशन करने के बाद आप लोग लॉगिन करके इस फॉर्म को यहाँ से सक्सेसफुली सबमिट कर सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पर मैं आपको वैकेंसी पोजीशन दिखा दूँ तो यहाँ पर जो पहला यहाँ पर वैकेंसी है assistant executive engineer civil, electrical और मैकेनिकल का ग्रुप ए में यहाँ पर वैकेंसी निकल करके आ रही है। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव इंजीनियर सिविल और इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल टोटल वैकेंसी यहाँ पर दिया गया फिफ्टी टू वैकेंसी है। और जूनियर इंजीनियर के लिए वैकेंसी है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जूनियर इंजीनियर सिविल, इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल का पोस्ट है। जूनियर इंजीनियर का वैकेंसी ग्रुप बी में आता है और यहाँ पर जेई सिविल, इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल ट्वेंटी फोर वैकेंसी यहाँ पर दी गई है। बात करें इसकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की तो यहाँ पर देख सकते हैं degree in engineering in civil engineering आपका होना चाहिए असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव इंजीनियर सिविल के पोस्ट पे। उसके बाद मैकेनिकल में बी बी टेक मैकेनिकल से कर रखे हैं तो अप्लाई कर पाएंगे, और इलेक्ट्रिकल में अगर आप लोग बी बी टेक इलेक्ट्रिकल में कर रखे हैं तो आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। वहीं पर आप अगर जूनियर इंजीनियर की बात करें तो जूनियर इंजीनियर की यहाँ पर दिया गया है कैंडिडेट मस्ट पोजेज और डिप्लोमा इन सिविल इंजीनियरिंग, उसके बाद डिप्लोमा इन मैकेनिकल इंजीनियरिंग और डिप्लोमा इन इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, किसी भी इक्विवेलेंट क्वालिफिकेशन अगर आपके पास है तो भी अप्लाई कर पाएंगे फ्रॉम एनी यूनिवर्सिटी और institutions recognised by the government और he she must be associated member of institution of engineers of India सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल में ये होना चाहिए। तो ये अगर आपके पास हो, हो क्वालिफिकेशन तो आप इसमें ज़रूर से एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। और भी जो भी जानकारी है सभी कुछ मैं आपको डिटेल्स में बता रहा हूँ, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिएगा। अब बात करते हैं कि ये वैकेंसी कहाँ से आ रही है। तो ये जो वैकेंसी है Odisha lift irrigation corporation limited की तरफ से वैकेंसी आ रही है और इसमें ये जो है गवर्नमेंट ऑफ ओडिशा के अंडरटेकिंग में आता है और इसमें recruitment in various technical and ministerial post निकली है, जिसमें in Odisha lift irrigation corporation limited O L I C इसके तरफ से आपको ये वैकेंसी देखने के लिए मिल रही है, जिसमें कि अभी ऑनलाइन एप्लीकेशन इन्वाइट किया गया है और टी सी एस इसको कंप्लीट करा रही है। तो जो भी कैंडिडेट इसमें इंटरेस्टेड है, एलिजिबल है, जरूर से इसमें अप्लाई कर सकते हैं। टी सी एस के वेबसाइट यहाँ पर दिया गया है कि आप इसको ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। एलेवंथ ऑफ अप्रैल 2023 से लेकर के टेंथ ऑफ मई 2023 के बीच में आप इसको ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। इस डेट के बीच में लिंक एक्टिवेट रहेगा, तो इसका जो लिंक है मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप इसको डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर अदर एलिजिबिलिटी कंडीशन में दिया गया है कि the candidate must be citizen of India. तो यहाँ पर भारतीय नागरिक होना चाहिए, जो भी लोग इसमें अप्लाई करेंगे भारतीय नागरिक होना चाहिए, तो इसमें एलिजिबल हैं। दूसरा चीज़ यहाँ पर पॉइंट दिया गया कि ही या she must be a good character and so of sound health and free from any organic defect and physical infirmity. तो यहाँ पर कोई भी कैंडिडेट जो भी है वो अच्छा कैरेक्टर के होने चाहिए और अच्छा हेल्थ होना चाहिए और free from any organic defect मतलब आप विकलांग नहीं होने चाहिए। उसके बाद यहाँ पर तीसरा पॉइंट है कि he she must be able to read, write and speak Odia and have passed middle school examination with add Odia as a language subject. तो ये इसमें मैंडेटरी पॉइंट दिया गया कि आपको लिखना, बोलना और पढ़ना ओडिया लैंग्वेज में आना चाहिए और वहाँ के जो मिडिल स्कूल्स है वहाँ से आप पास होने चाहिए। अब बात करते हैं एज लिमिट की, कितनी आपको इसमें एज रहना चाहिए। तो यहाँ पर दिया गया है कि a candidate must have attend the age of 21। तो आपका जो एज है एक एक दो हज़ार तेईस के अनुसार से 21 ईयर्स पुर जाने चाहिए और must not be above the age of 38। तो आपका जो एज है 38 से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और 21 से कम नहीं होना चाहिए। तो ये इसमें एज का रेंज दिया गया है, तो आप इसको ज़रूर से ध्यान में रखिएगा। अगर आपका जो एज है 38 से ज़्यादा हो गया है तो उस केस में आपको कुछ रिलैक्सेशन देखने के लिए मिल जाएगा, जो कि अलग अलग कैटेगरी के अनुसार से यहाँ पर अलग अलग दिया गया है। अब बात करते हैं मोड ऑफ सिलेक्शन की। तो यहाँ पर जो आपका सिलेक्शन है किस तरीके से होने वाली है, तो इसमें रिटन टेस्ट कंडक्ट करवाया जाएगा, उसमें जो भी आप परफॉर्म करोगे उसी के आधार पर आपका इसमें सिलेक्शन होने वाली है। एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो एप्लीकेशन फ़ी यहाँ पर दिया गया है कि पाँच सौ रुपये आपको एप्लीकेशन फ़ी पे करना होगा। जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो इसमें अप्लाई करना चाहते हैं उन लोगों को यहाँ पर पाँच सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ी पे करना होगा। जो भी कैंडिडेट you are category में आएंगे और जो भी कैंडिडेट रिजर्व कैटेगरी में आएंगे उन लोगों को यहाँ पर तीन सौ रुपये का एप्लीकेशन फ़ी आपको पे करना होगा। एक बार फिर से आपको इंपॉर्टेंट डेट बता दूं तो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन इसका जो स्टार्ट है ग्यारह चार दो हज़ार तेईस से स्टार्ट हो चुका है और इसका जो लास्ट डेट है दस पाँच दो हज़ार तेईस इसका लास्ट डेट है। इस डेट के बीच में आप इसको ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए आपको Official Website पर आना होगा, जो कि लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। Odisha lift irrigation corporation limited ये टी सी एस इस वैकेंसी को कंप्लीट करवा रही है, तो इसी के थ्रू आपको ये फॉर्म अप्लाई करना होगा। यहाँ पर आप रजिस्टर वाले ऑप्शन पर क्लिक करके रजिस्टर कर लीजिएगा।
उसके बाद लॉगिन करके आप इसको फॉर्म को फिल कर सकते हैं। यहाँ पर आप सिलेबस भी डाउनलोड कर सकते हैं, जो भी आपका जैसे कि असिस्टेंट इंजीनियर और जूनियर इंजीनियर सिविल का, यहाँ से आप इसको क्लिक here करके सिलेबस डाउनलोड कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए आपको रजिस्टर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। उसके बाद आपके सामने में इस तरह का इंटरफेस ओपन होकर के आएगा। इसमें आपको यहाँ पर क्लोज कर देना है और यहाँ पर आपको जो भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाह रहे हैं यहाँ से इसको सिलेक्ट करना है। यहाँ पर इतने सारे पोस्ट के लिए यहाँ पर आपको दिखेगा। उसके बाद आपको अपना एप्लीकेंट नेम डालना है। उसके बाद mobile number, confirm mobile number, email address करके जनरेट ओटीपी पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी पर ओटीपी जाएगा, उसको डाल करके यहाँ पर I agree पर क्लिक करके कैप्चा डाल करके नीचे में री वेरीफाई कर दीजिएगा, तो आपका जो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन है कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करके अपना डिटेल्स यहाँ से डाल करके लॉगिन कर लीजिएगा और उसके बाद इस फॉर्म को सक्सेसफुली सबमिट कर सकते हैं। तो I hope आप इसको समझे होंगे। जो भी मेन इन्फॉर्मेशन था मैंने आपको बता दिया। फिर भी अगर आपके मन में कोई कन्फ्यूजन डॉट क्वेरी रह गया होगा तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया और thank you. Video को जरूर से लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, जिनसे कि इसी तरह के जो भी सारी जॉब्स वैकेंसी की अपडेट आती रहती है इस चैनल के माध्यम से आपको मिलती रहती है। और आपका कौन सा ब्रांच है, कौन से ब्रांच से डिप्लोमा कर रखे हैं, कौन से ब्रांच से बी बी टेक कर रखे हैं, कमेंट सेक्शन में जरूर से बताइएगा, ताकि आने वाले जो वीडियोज़ हैं आपसे रिलेवेंट आपको देखने के लिए मिलेगी। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया और thank you.
इस चैनल के माध्यम से आपको डिप्लोमा, बी बी टेक और I T only technical field की जॉब्स वैकेंसी की अपडेट मिलती रहती है, तो जरूर से चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, साथ ही बेल आइकन प्रेस करके ऑल सेलेक्ट जरूर से करके रखिएगा, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी जो नोटिफिकेशन है सबसे पहले आपको मिलेगी। और बहुत सारे ऐसे जॉब्स वैकेंसी आते हैं जिनका मैं वीडियो नहीं बना पाता, वो मैं अपने Telegram पर, इंस्टाग्राम पर, व्हाट्सअप ग्रुप्स में डाल देता हूँ, तो आप लोग जरूर से ज्वाइन होकर करिएगा। सभी का जो लिंक है मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ। और आप कमेंट सेक्शन में अपना जो भी ब्रांच है, कौन ब्रांच से आप बी बी टेक कर रखे हैं, कौन ब्रांच से आप डिप्लोमा कर रखे हैं या अकाउंट से ट्रेड से I T I कर रखे हैं, कमेंट सेक्शन में जरूर से बताइएगा, ताकि आने वाले जो वीडियोज़ हैं आपसे रिलेवेंट आपको देखने के लिए मिले।